दोस्तों, आज हम बात करेंगे baidyanath ananta salsa के बारे में। दोस्तों, ये जो ananta salsa है ये खून साफ करने की एक बेहतरीन दवा है। खून साफ करके स्किन से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम होती हैं, कील मुहासे, पिंपल्स, दाग धब्बे, झाइयां झुर्रियां, इन सब के लिए बहुत ही अच्छा फायदा करता है और आपकी स्किन को हेल्दी रखता है। तो आज हम ये ananta salsa के बारे में बात करेंगे कि किस तरह की मेडिसिन है, इसके फायदे क्या हैं, इंग्रेडिएंट्स क्या है, कैसे यूज करना है, सारी जानकारी जो है आज की इस वीडियो में आपको दूंगा। तो अगर पहले इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो देखिए इसमें जो है anantamool, नागरमोथा, लोद्र छाल, वट छाल, पीपल छाल, कचूर, सुगंध बाला, पाठा, गिलोय, सफेद चंदन, खस, कुटकी, हरितकी और आंवला जैसे कई बेहतरीन इंग्रेडिएंट्स है वो शामिल किए गए हैं। दोस्तों, इसके अंदर जितनी सारी जड़ी बूटियां जो ये मिलाई हुई हैं ये आपके blood को साफ करने का जो है काम करती हैं। तो इसके फायदों के बारे में अगर हम बात करें तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही बताया कि ये खून साफ करने की एक बेहतरीन दवा है। दोस्तों देखिए, अगर आयुर्वेद की माने तो जो स्किन की जितनी सारी प्रॉब्लम्स होती हैं वो खून की खराबी यानी blood की इंप्योरिटी की वजह से ही होती हैं। तो अगर स्किन से रिलेटेड किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम है तो आपको इसका सेवन है वो करना चाहिए। स्किन से रिलेटेड समस्याओं के ऊपर आपको इसका काफी बढ़िया फायदा है वो देखने को मिलता है। पिंपल्स, झाइयां झुर्रियां, दाग धब्बे, डार्क सर्कल जैसे जितनी सारी प्रॉब्लम होती हैं वे दूर होती हैं। अब इसके अलावा फोड़े फुंसी, एक्जिमा, सोराइसिस जैसे चर्म रोगों में भी इससे फायदा होता है। यानी कुल मिलाकर देखा जाए तो खून को साफ करके स्किन से रिलेटेड जितनी सारी प्रॉब्लम है उसको दूर करता है, रूप निखारने और आपको सुंदर बनाने में मदद करता है। दोस्तों, अगर बात करें इसके डोज की, यानी कि आपको इसे kaise lena होता है, अगर इसकी बात करें तो दो-दो चम्मच सुबह शाम बराबर मात्रा में पानी मिलाकर खाना खाने के बाद है वो ले सकते हैं। साइड इफेक्ट की बात करें तो इसका ऐसा कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन तब भी इसे लेने के बाद अगर आपको कुछ भी हेल्थ में इशू लगता है तो आप इसे लेना है वो बंद भी कर सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए आप डॉक्टर से भी सलाह है वो ले सकते हैं। हालांकि इसका ऐसा कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो दोस्तों, ये थी baidyanath ananta salsa के बारे में जानकारी। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन आपके मन में चल रहा हो तो आप मुझे कमेंट्स के द्वारा भी पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.